Hello and welcome again दोस्तों, my name is Sandeep, we are from Symfreen. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ स्टॉक्स की, क्योंकि मार्केट बुलिश है तो डेफिनेटली हमारे हिस्से में भी कुछ स्टॉक्स हैं जो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। पर उससे पहले मैं देखना चाहूँगा कि जो हमने पिछली बार स्टॉक्स चूज किए थे, क्या उन्होंने परफॉर्म किया, क्या उनके रिजल्ट्स कुछ आए या फिर वो लॉस में रहे। चलो एक बार चेक कर लेते हैं। अगर मैं सबसे पहले बात करूं तो मैंने एल एन टी के लिए बोला था कि एल एन टी मुझे यहाँ से अच्छा मूव करता हुआ दिखाई देना चाहिए, ठीक है। तो एल एन टी को देखोगे तो वीकली बेसिस पे हमें ऑलमोस्ट फाइव परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे मिल चुका है। वैसे एल एन टी मैंने दो वीक, दो से तीन वीक, यानी दो से तीन भी नहीं बोलूँगा, ढाई वीक पहले मैंने सजेस्ट किया था, जब इसने डेली बेसिस पे इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया था, यानी लगभग मैंने इसको सोलह हज़ार पंद्रह के अराउंड आपके साथ शेयर किया था कि यहाँ पे एक ब्रेकआउट आया है, so we may see a good good bounce in the L N T. तो एल एन टी में अगर देखोगे तो कायदे से हमें कितना प्रॉफिट मिल चुका है उसके बाद, तो लगभग लगभग हमें यहाँ से दस परसेंट का अराउंड प्रॉफिट मिल चुका है। आई होप दस परसेंट तो दस परसेंट तो काफ़ी होता है मेरे हिसाब से, तो बहुत होता है। अब आपका मतलब थोड़ा सा लालच ज़्यादा है तो आई डोंट नो, बट मेरे लिए दस परसेंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। वो भी सिर्फ दो वीक के अंदर दस परसेंट का प्रॉफिट मिल जाए, मोर देन इनफ होता है। ओके, तो मैंने बोला था कि हमारा ये वाला, ये मैंने लेवल्स ड्रॉ किए हुए थे कि हमारे ये वाले टारगेट्स रहेंगे, तो फर्स्ट टारगेट हमारा एल एन टी के अंदर अचीव हो गया। अब देखते हैं सेकंड टारगेट हमारा कितने टाइम में अचीव होता है। अगर वहीं पे मैं नेक्स्ट स्टॉक की बात करूँ, वो था हमारा I T C. I T C मैंने इस पे शेयर किया था जब ये टू नाइन्टी थ्री के अराउंड था, और लगभग इसने भी एक वीक के अंदर लगभग लगभग ढाई परसेंट का प्रॉफिट एल एन टी भी और आई टी सी भी दे चुका है, यानी ये स्टॉक भी हमारा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। नेक्स्ट इज भेल। भेल के अंदर देखेंगे, वाओ यहाँ तो बहुत अच्छा है, लगभग आठ से, अ, लगभग नौ परसेंट का प्रॉफिट एक वीक के अंदर नौ परसेंट काफ़ी रहता है। लास्ट वीक ही मैंने सजेस्ट किया था इसको, मैंने बोला था कि हमें ये वाली ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट दिखी है तो देन डेफिनेटली हमें यहाँ से अच्छा मूव देखने को मिल सकता है, तो ये बाय करके चल सकते हैं। और यहाँ से हमें नौ परसेंट का प्रॉफिट, यानी हमारा जो थर्ड स्टॉक था उसने भी अच्छा परफॉर्म किया है, गुड। तो जो हमारा लास्ट नंबर का स्टॉक हो जा, आ जाता है वो है टाइटन। टाइटन देखते हैं, टाइटन मैंने आपको यहाँ पे शेयर किया था, ठीक है। मैंने बोला था मेजर ब्रेकआउट पे डेफिनेटली इस बार अच्छा ब्रेकआउट देगा। एक जो है यू, यू शेप का हमें पैटर्न देखने को मिल रहा है, तो इसने भी लगभग अगर यहाँ पे देखोगे तो लगभग सवा छः परसेंट के अराउंड का प्रॉफिट, यानी हमारे चारों स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया है। चलो इसी के साथ इस बार के लिए भी मैं लेके आया हूँ आपके पास तीन अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो मुझे लगता है कि इस आने वाले वीक के अंदर अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। चलो उनको देखते हैं। अगर मैं देखूं सबसे पहले है हमारा एसीसी, यहाँ से शुरू कर देते हैं। तो वीकली बेसिस पे मैंने ये चार्ट खोले हुए हैं सारे। तो वीकली बेसिस पे अगर देखोगे तो हमारा ये एक रेजिस्टेंस लेवल बना हुआ था जो ब्रेक नहीं हो रहा था, ये वाला, ठीक है, ये वाला लेवल। तो इसने वीकली बेसिस पे इस पर ब्रेक तो किया ही है, साथ में इसने क्या किया है कि डाउन साइड में रिजेक्शन दिखाया on the basis of week weekly basis पे। यहाँ पे एक रिजेक्शन, उससे पहले भी एक रिजेक्शन, यानी इसने एक ये स्विंग बना लिया है। तो अब ये स्विंग पे इसने ऑलमोस्ट जो है ब्रेकआउट भी दे दिया है, तो इसीलिए मैंने इसको चूज किया है, ठीक है। इसने ऑलमोस्ट ब्रेकआउट दे दिया। ये हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल है, ओल्ड रेजिस्टेंस लेवल। अगर मैं इसको देखूं तो अगर मैं वीकली बेसिस पे देखूं तो इसने एक ब्रेकआउट हमें यहाँ पे अच्छा खासा दे दिया है। तो इस ब्रेकआउट के बाद मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पे एसीसी जो है हमें एक अच्छा अपसाइड मूव दिखा सकता है। क्यों दिखा सकता है? क्योंकि यहाँ पे चार्ट पैटर्न भी हमें अच्छा दिख रहा है। क्यों अच्छा दिख रहा है देखोगे तो पहले एक लो बना था, ठीक है, उसके बाद एक हाई बनाया, फिर यहाँ से करेक्ट होके फिर जो है एक डाउन साइड गया, बट इसने इस लो को ब्रेक नहीं किया। तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, यहाँ पे हमें एक हायर लो देखने को मिला। अब मैं मानता हूँ कि हम नया, हमें एक नया हायर हाई यहाँ पे रिसेंट मतलब आने वाले टाइम वीक्स के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। तो डेफिनेटली एसीसी को हम अभी अपने पोर्टफोलियो में Swing trading के लिए स्पेशली ऐड कर सकते हैं। और क्रूड ऑयल जैसे जैसे नीचे आएगा तो डेफिनेटली जो सीमेंट कंपनीज हैं उनको कहीं ना कहीं प्रॉफिट्स ज़रूर मिलते हैं, मतलब उनको ज़रूर फ़ायदा होता है जब क्रूड ऑयल डाउन आता है तो, ठीक है। तो क्योंकि ये लिंक्ड होते हैं कहीं ना कहीं पे, तो वो भी एक रीज़न है और ये भी एक रीज़न है कि मुझे यहाँ पे इसने हायर लो बना के दिया है और मैं अब एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक न्यू हायर हाई का। तो एसीसी डेफिनेटली हम अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं स्पेशली Swing trading के लिए। The next stock is Reliance. Reliance के अगर मैं रिजल्ट्स की बात करूं तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, प्लस हमें यहाँ पे चार्ट स्ट्रक्चर भी अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर देखोगे तो ये एक सपोर्ट लेवल है जो पहले भी इसने सपोर्ट के लिए काम किया हुआ है। यहाँ पे कहीं एक सपोर्ट का काम किया था और जब ये यहाँ पे था मैंने तब भी बोला था कि रिलायंस को अब शॉर्ट नहीं करना है, क्योंकि ये हो सकता है यहाँ पे डबल बॉटम जो है बना के चला जा सकता है। यहाँ बॉटम बनाया, यहाँ बॉटम बनाया, तो ये हमें डबल बॉटम यहाँ पे दिख रहा था और मैंने बोला भी था कि इसको शॉर्ट मत करना जब तक ये लेवल ब्रेक डाउन ना हो। तो ये ब्रेक डाउन नहीं और हमें अच्छी कैंडल यहाँ पे देखने को मिली है। विद अगर वॉल्यूम्स को भी चेक करेंगे तो बहुत अच्छी वॉल्यूम है। तो जिस तरीके से ये नीचे आया था मैं मानता हूँ उसी तरीके से अब अप जा सकता है, तो उसी स्पीड से अप जा सकता है रिलायंस। तो डेफिनेटली रिलायंस को Swing trading के लिए डेफिनेटली अपने पोर्टफोलियो में हम ऐड करके चल सकते हैं और रिस्क मैनेज करके ज़रूर चलना है अपना। रिस्क को कैसे मैनेज करना है, स्टॉप लॉस लगा के।
ठीक है। और प्रॉफिट बुकिंग करना बिल्कुल भी मत भूलना, जैसे ही अपना टारगेट आ जाए, यानी लगभग मैं मानता हूँ इस बार हो सकता है ये हाई ब्रेक हो जाए, ठीक है, मैं इतना मान रहा हूँ इस बार हाई ब्रेक हो सकते हैं। तो जब ये यहाँ के अराउंड आ जाए, यानी लगभग अट्ठाईस सौ के अराउंड आ जाए, तो प्रॉफिट बुक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। Okay, the next stock is Naukri. Naukri यानी इन्फोएज। अगर इन्फोएज को चेक करोगे तो हमें एक रेजिस्टेंस जो पहले था वो फिर सपोर्ट का काम किया था, उसी सपोर्ट से हमें क्या देखने को मिला, बाउंस देखने को मिला। और अगर रिसेंट में देखोगे, सॉरी, अगर रिसेंट में देखोगे तो हमें ये एक लेवल था जो रेजिस्टेंस लेवल था, ये वाला, ठीक है, जहाँ से ये रिजेक्ट हुआ था, फिर ऊपर गया, फिर रिजेक्ट हुआ, लेकिन इस वीक के अंदर इसने इस लेवल को ब्रेकआउट किया विद गुड वॉल्यूम्स। यहाँ पे वॉल्यूम्स को भी देखोगे तो बहुत अच्छी वॉल्यूम्स मुझे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पे भी हम एक स्टॉप लॉस रख के अपना Swing trading के लिए ट्रेड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे भी इस स्टॉक के अंदर भी अच्छा रिटर्न जो है एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। हो सकता है इसमें फास्ट मूव देखने को हमें मिले, क्योंकि ये स्टॉक जब कई बार चलता है तो मैंने इसको देखा है तो बहुत तेज़ी से भागता है, ये देखोगे तो ये भागता बहुत अच्छे से है। तो हो सकता है यहाँ से हमें अच्छा मूव देखने को मिले और लगभग अपने हाई से 54% भी करेक्ट होने के बाद अब दोबारा अपसाइड मूव दिखा रहा है। तो डेफिनेटली हमें यहाँ तक के, यानी यहाँ तक के लेवल ज़रूर देखने को मिलने चाहिए आने वाले वीक के अंदर, एक या दो वीक के अंदर। तो डेफिनेटली ये भी हमारे पोर्टफोलियो में रहना चाहिए स्टॉक, नौकरी डॉट कॉम या फिर इन्फोएज कह देते हैं। तो आई होप आपको ये तीनों स्टॉक्स जो भी इनमें से अच्छा लगे उसी को ऐड कर सकते हो, जिसका चार्ट स्ट्रक्चर आपको ज़्यादा कन्विंसिंग लग रहा हो, जिस पे आपको कन्विक्शन ज़्यादा आ रही है उसी को आप ऐड करो। तीनों को ऐड करने की कोई ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। रिस्क को अपने हिसाब से मैनेज करना है जितना आपकी कैपेसिटी रहती है। और लास्ट की वीक की तरह हो, आई होप ये स्टॉक्स भी हमें अच्छा रिटर्न दे के जाने वाले होंगे। ठीक है, तो मिलते हैं इसी तरह नेक्स्ट वीडियो के अंदर और अच्छे अच्छे स्टॉक्स मैं आपके लिए शेयर करता हूं, जहां मुझे लगता है कि ये नॉलेज मुझे शेयर करनी चाहिए। हम जो शेयरिंग और नॉलेज में किसी को बिल्कुल एडवाइस नहीं कर रहा कि बाय कर लो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ जो अच्छा लगे, जो कन्विक्शन जहाँ पे आपको ज़्यादा है वही आप जो है बाय करके चल सकते हो। तो माय नेम इज़ संदीप. अगर देखो इस संदीप की आपको एनालिसिस अच्छी लग रही है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना बनता है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो और बेल आइकन दबा लो ताकि इस तरह की वीडियो आपको बहुत मिले। और साइकोलॉजी के ऊपर भी रेगुलर वीडियोज आने वाली हैं। बेसिक की भी वीडियो मैंने आज ही, आज या अगर ये वीडियो कल अपलोड हो रही है, यानी अगर ये संडे को अपलोड हो रही है तो मैंने सैटरडे को बेसिक्स की भी वीडियो जो हमारा फिफ्थ लेक्चर था वो मैंने अपलोड कर दिया, तो उसको भी आप ज़रूर चेक करो। वहाँ भी डेफिनेटली आपको वो नॉलेज मिलने वाली है जो हर वीडियो, जो और वीडियोज़ के अंदर आपको नहीं मिलती और किसी की वीडियोज़ के अंदर, क्योंकि बेसिक्स के मैंने अंदर मैंने ऐसे कंसेप्ट भी इंक्लूड करे हुए हैं जो पूरे पूरे पेड के अंदर आते हैं, बट वो मैंने फ्री में आपके लिए रखे हुए हैं, तो डेफिनेटली वहाँ भी ज़रूर चेक करना। बाकी मैं आपको या अगर आप चाहोगे तो आई बटन जो होता है वहाँ पे मैं आपको डाल दूंगा, तो वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। My name is Sandeep, we are from Symfreen. जय हिंद।